मैं भाजपा का पार्षद हूँ, मैं चुनाव लड़के जो है चुनाव जीता हूँ और जो उस घटना, चूँकि मैं उस गाड़ी में था जिस गाड़ी में के लोगों की हत्या हुई है, जो गाड़ी का ड्राइवर था हरिओम, उसको बड़ी बेरहमी के साथ मार दिए। मेरा मित्र शुभम मिश्रा था, उसको बड़ी बेरहमी के साथ मार दिए। अन्य कार्यकर्ता उस गाड़ी में थे जिस जिनको मैं मतलब उसको शकल से मैं जानता हूँ, बाई नेम मैं नहीं जानता हूँ उसको। तो उसके साथ क्या हुआ है मुझे नहीं पता है अभी तक कि वो जिंदा बचा है या उसको मार दिया गया, मुझे अभी ये जानकारी नहीं हुई है।
मतलब वो अभी तक उसके बारे में कुछ जानकारी नहीं मिल पा रही।
मुझे मुझे नहीं जानकारी मिली है, क्योंकि मैं जिस डर और दहशत से वहाँ के लोगों के बीच से निकल के अपनी जान बचा पाया हूँ, मैं भाग के आया हूँ। तो मैं अभी बहुत ज़्यादा, क्योंकि मेरे फ़ोन भी उसी गाड़ी में जो है छूट गए थे, तो सोशल मीडिया की भी नहीं मैं देख पा रहा हूँ। शुभम मेरा मित्र था, तो उसकी जो मृत्यु की जानकारी थी वो एक दूसरे व्यक्ति ने मुझको अपने फ़ोन में दिखाई कि ये शुभम की फ़ोटो है और शुभम के साथ ऐसा ऐसा हुआ है। तब मुझे ये जानकारी मिली, क्योंकि जो हम लोग तो स्वागत के लिए निकले थे वहाँ पे, हम लोग तो कार्यक्रम स्थल से स्वागत करने जा रहे थे, वहाँ पे कालेसर मोड़ पे जाना था, स्वागत करना था। रास्ते में जैसे इनके बीच में पहुँचे, इन लोगों ने तुरंत ही वहाँ पर जो है सबसे पहले डंडा, जो झंडा लगाए थे उसमें जो डंडा होता है उससे डंडे से मारना शुरू किया शीशे पे। उसके बाद में फिर जो है इन्होंने गाड़ी पे पत्थर चलाना शुरू किया और पत्थर चलाने के बाद तलवारें चलाई हैं, पीछे से आवाज़ें आ रही, रोको सालों को, मारो सालों को, पकड़ो सालों को, और खालिस्तान जिंदाबाद के वहाँ नारे लग रहे हैं। तो वो एक बड़ी दहशत और डर का माहौल था।
क्यों क्यों दहशत थी? किस बात का डर था? किस बात की साजिश थी?
दहशत जब वो गाड़ी पे चढ़ रहे हैं, गाड़ी पे ईंट पत्थर चल रहे हैं, डंडे चल रहे हैं, नारे लगाए जा रहे हैं, पकड़ो सालों को, मारो सालों को, आप गाड़ी पे जब ईटा पत्थर चलता है तो उस समय डर और दहशत हजारों की संख्या में वो गाड़ी के ऊपर चारों तरफ से गाड़ी को घेरने का प्रयास कर रहे थे, वो गाड़ी को रोकना चाह रहे थे।
मैं वही समझ मैं वही समझना चाह रहा हूँ कि आखिरकार इन किसानों में आपको लेकर के, आपके लोगों को लेकर के, टेनी मिश्रा, उनके बेटे आशीष मिश्रा को लेकर के ऐसी बात क्या थी? इतनी कौन सी रंजिश थी जिसको लेकर के ये हुआ कि डंडे पत्थर और सारी चीज़ें चलाई गई?
देखिए, ये रंजिश क्या थी क्या नहीं था मुझे नहीं पता है, और ये रंजिश काहे की किस चीज़ की मान के बैठे हैं। और ये गाड़ी जो जा रही थी वो गाड़ी आशीष मिश्रा जी की थी, तो मुझे लगता है कि वो हमला जो हत्या की साजिश थी वो मेरी नहीं बल्कि आशीष मिश्रा जी की हत्या की साजिश थी।
बड़ी बात कह रहे हैं आप, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे हैं, उनकी हत्या की साजिश कर लेंगे?
निश्चित रूप से उनकी ही हत्या की साजिश थी, क्योंकि जो गाड़ी थी उस गाड़ी में मैं आगे बैठा था, तो ये लोग आशीष मिश्रा मुझको समझ रहे थे, इसलिए इन लोगों ने उस पर पथराव और ईंट पत्थर चलाना शुरू किया है। और वहां पर गाड़ी को ये हर हाल में रोकना चाहते थे, और जिस प्रकार से नारे लगा रहे थे, रोको सालों को, पकड़ो सालों को, मारो, और बहुत सारे अभद्र गालियां दे रहे थे, अभद्र भाषा प्रयोग कर रहे थे, और वहां पे खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे थे।
जिस जो माहौल था बहुत ज़्यादा दहशत का, बहुत डर का माहौल था वो, कि उससे कैसे निकल पाएंगे। ये गाड़ी के अंदर बड़ी दहशत थी कि इनसे निकल कैसे पाएंगे, कैसे गाड़ी निकाली जाए, कैसे क्या, ड्राइवर कैसे भी सूझबूझ करके गाड़ी निकालने का प्रयास कर रहा था। और जो पथराव हो रहे थे उसमें ड्राइवर ही घायल हुआ है सबसे पहले। जब ड्राइवर घायल हुआ है तो गाड़ी अनियंत्रित होकर किनारे रुक गई है जाके। जब गाड़ी किनारे बाईं ओर रुकी है उसी समय मुझे मौका मिला है और मैं गेट खोल के वहां से भाग निकला हूँ।
अच्छा, उस काफिले में आप शामिल थे जो काफिला निकला था, उसमें आशीष मिश्रा मोनू भैया कहाँ बैठे थे?
आशीष मिश्रा मोनू जी, जब मैं वहां से कार्यक्रम स्थल से निकला हूं रिसीव करने के लिए, तो वो कार्यक्रम स्थल पे थे। वो उस कार्यक्रम के चूंकि आयोजक हैं और उस कार्यक्रम कुश्ती सुबह से प्रारंभ हो जाती है, तो वो वहीं पे रुक के उनके स्वागत के लिए थे कि यहाँ पे कार्यक्रम चालू रहे, सुचारू रूप से व्यवस्था चलती रहे, इस नाते वो वहाँ गए ही नहीं थे। उसमें मैं गया हुआ था, उनकी गाड़ी से मैं गया था रिसीविंग के लिए।
अच्छा, वो Thar Jeep में आप बैठे हुए?
Thar Jeep में मैं बैठा हुआ था।
हमने कुछ वीडियो देखे सोशल मीडिया पे जिनमें ये दिख रहा है साफ तौर पर कि वो गाड़ियां पहले तो धीमी रफ्तार में आई, फिर एकदम से उनकी स्पीड बढ़ जाती है और जो भी सामने आया उसको चलते हुए चली जाती हैं। वो सबसे आगे Thar Jeep थी जिसमें आप बैठे थे।
देखिए, ऐसा है, वो गाड़ी हरिओम मिश्रा ड्राइव कर रहा था, जो मर चुका है, उसको जान से मार दिए इन लोग। जो गाड़ी थी वो जो धीमी चल रही थी, वो धीमी पहले शुरुआत से ही धीमी चल रही थी। जब इन लोगों ने सीधे उस पर जो है लाठी डंडे ईंट पत्थर से वार करना शुरू किया है, जब पथराव करना शुरू किया है, जब एक डर का माहौल बना दिए, तो अपनी जान बचाने के लिए हर आदमी कोशिश करता है कि कैसे भाग के निकलो, तो ज़रूर शायद स्पीड गाड़ी की बढ़ी हो थोड़ी सी और उससे जान बचाई, लेकिन फिर भी वो जो ड्राइवर था वो अपनी जान नहीं बचा सका। मेरा मित्र शुभम मिश्रा वो जान नहीं बचा सका, वो दोनों मार दिए गए। तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी घटना की एक साजिश थी।
आप कह रहे हैं साजिश थी, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के पारिवारिक कार्यक्रम में इतनी बड़ी साजिश हो गई और पता ही नहीं चला किसी को।
अब ये प्रशासन जाने कि उनको पता चला कि नहीं पता चला, लेकिन जो घटना हुई है वो घटना ये कोई ऐसी वैसी घटना नहीं है। वहाँ खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे थे, वहाँ से मैं भागा हूँ, मैं वहाँ का चश्मदीद हूँ, मैंने गाड़ी से उतर के मैं भागा हूँ। वो वीडियो भी शायद आप लोगों ने देखा होगा कि मैं किस प्रकार से वहाँ भागा हूँ, निहत्था हूँ, कोई हथियार नहीं है। हमला करने वाले के पास हथियार होते हैं, हथियार होगा, और अगर वहाँ पे गाड़ियाँ छूटी थी, उनमें हथियार थे, तो इन लोगों ने हथियार क्यों नहीं, वो हथियार निकाल के क्यों नहीं रखे होंगे? आपके सामने जरूर रखते वो, लेकिन उसमें कोई हथियार ही नहीं थे। वो तो स्वागत के लिए गाड़ियां जा रही थी और स्वागत करने हम जा रहे थे तो निश्चित रूप से वहां स्वागत करते, लेकिन जब बीच में इन्होंने पथराव शुरू कर दिया और सीधे मारने, जान से मारने की पूरा इनका प्लान था, और उसको जब गाड़ी रुकी है तो उस अंजाम को इन्होंने, मतलब उस जो साजिश को था उसको अंजाम भी दिए। लेकिन ये मेरी किस्मत थी या ईश्वर का आशीर्वाद था कि मैं किसी प्रकार से वहां से जान बचा के अपनी भाग निकला।
एक वीडियो सोशल मीडिया पे और वायरल है जिसमें पूर्व सांसद अखिलेश दास मिश्र के, अखिलेश दास के भतीजे भी उस काफिले में शामिल थे, तो वो किसकी किसकी गाड़ियां थी तीन?
देखिए, अब ऐसा है, मैं तो आगे गाड़ी में था इसमें, तो मैं तो सीधे हम लोग रिसीव करने जा रहे थे। अब पीछे उनकी गाड़ी भी फॉर्चूनर थी, वो भी जानकारी मिली कि जला दी गई थी। अब वो थे कि नहीं थे मुझे इसकी पूरी पुख्ता जानकारी नहीं है, क्योंकि मैं भी उस दिन के बाद से मैं ज़्यादा निकला नहीं हूँ कहीं, मैं कहीं ज़्यादा जो है गया नहीं हूँ। बड़ा डर का माहौल था और बहुत ज़्यादा मन में दहशत भरी हुई थी, चूँकि जो
अच्छा, उस वीडियो में एक बात और है, जो व्यक्ति घायल हुआ है, जो फॉर्च्यूनर गाड़ी की आप बात बता रहे हैं ना, जिसमें अखिलेश दास के भतीजे थे, उसने पुलिस के सामने ये बयान दिया है कि आगे गाड़ी में भैया जी थे। तो ये भैया जी किसको कहते हैं?
पता नहीं, ये मुझे नहीं पता, मैंने वो वीडियो नहीं देखा है।
मोनू भैया तो नहीं कहते?
नहीं, मोनू भैया को कौन भैया जी को भैया जी तो एक हमने वो सुना था कि एक न्यूज़ चैनल वालों वो उसमें भैया जी करके आता है कार्यक्रम, बाकी मोनू भैया को तो भैया जी ऐसा कोई नाम है नहीं, मुझे जानकारी में तो नहीं है कि उनको भैया जी कहा जाता हो।
अच्छा, जो एफआईआर आपने कराई है वो कैसे, मतलब आपको स्वप्रेरणा मिली, आपने एफआईआर कराई? क्योंकि उसमें मृतकों के परिजन आकर के एफआईआर कराते तो बात समझ में आती थी।
नहीं, मृतकों के परिजनों ने भी तहरीर दी होगी, मृतकों के परिजनों ने भी तहरीर दी होगी, लेकिन चूंकि मेरे साथ घटनाक्रम हुआ था, मैं वहां पे था और मेरा मित्र शुभम मिश्रा उसमें ख़त्म हुआ था, इस नाते मेरा वो तहरीर देना आवश्यक था, इसलिए मैंने तत्काल रूप से एफआईआर वहां पे अपनी जाके एप्लीकेशन दी थी उनको, और मैंने उसके लिए वहाँ पे जाके तुरंत ही मिलके एप्लीकेशन दे दी थी, क्योंकि मेरा उसमें मित्र खत्म हुआ था और ये मेरी जिम्मेदारी भी बनती थी कि जब मैं हूँ वहाँ पे तो मुझे देनी चाहिए, तो इस नाते मैंने वहाँ पे जाके एप्लीकेशन दी थी।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। जायसवाल जी थे जिन्होंने दूसरी एफआईआर दर्ज कराई है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और कुछ अन्य लोगों की मौत हुई है। उनका कहना है कि बड़ी साजिश थी जिसको अंजाम देने की कोशिश की गई और आशीष मिश्रा मोनू भैया को कत्ल करने का इरादा लेकर किसान रास्ते में खड़े हुए थे और इस पूरी घटना की जांच की मांग भी कर रहे हैं। कैमरामैन फैसल के साथ संजय त्रिपाठी, ABP news, Lakhimpur Kheri.
ABP news आपको रखे आगे।